कई गांवों में बिजली कटी है जिसे जोड़ने का काम शुरू हो चुका है। कई इलाकों में बिजली के खंभे उखड़ गए हैं, पानी से कई जगह लबालब भर गए हैं। लेकिन गुजरात से गुजरे इस तूफान का असर अब Rajasthan की तरफ बढ़ चला है। तूफान के असर से जैसलमेर, जोधपुर, पाली, सिरोही में भारी बारिश होगी, जबकि बीकानेर, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर जिले के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। 17 जून को जोधपुर, उदयपुर और अजमेर संभागों में कुछ स्थानों पर भारी बारिश की आशंका है। 18 जून को अजमेर के लिए चक्रवाती तूफान का रेड अलर्ट जारी किया गया है। नागौर, सीकर, पाली, भीलवाड़ा, बूंदी, टोंक, सवाई माधोपुर जिले में भारी बारिश होने की बात कही जा रही है। जयपुर, जोधपुर, चुरू, दौसा, अलवर, करौली, सीकर, झुंझुनू, चित्तौड़गढ़ और राजसमंद में बारिश का येलो अलर्ट जारी किया गया है।
দেওয়া হয়।
ये तूफान के बाद की तबाही है।
रेनफॉल कंटिन्यू करेगा, heavy rainfall to very heavy rainfall.
Biparjoy के लैंडफॉल के बाद सारा आलम तरबतर है।
तबाही का मंजर कुछ इसी तरीके से दिखाई दे रहा है, क्योंकि पेड़ सारे गिर चुके हैं।
गुजरात के जखाऊ का ये हाल करने के बाद अब Rajasthan की तरफ बढ़ गया है चक्रवाती तूफान बिपरजॉय। हालांकि गुजरात के तट से टकराने के बाद इस तूफान की रफ्तार में कुछ कमी जरूर आई थी, लेकिन फिर भी ये हवा इतनी तेज थी कि तमाम दावे और इंतजामों को हवा होने में वक्त नहीं लगा।
हवा अपनी पूरी रफ्तार के साथ इस तटीय इलाके से टकराई होगी तो उसने कैसा सितम ढाया होगा। जान का नुकसान भले ना हो, लेकिन माल का नुकसान बहुत ज्यादा हुआ है और इन सब को दोबारा खड़ा करने में लोगों को अच्छा खासा समय लगेगा। अब समंदर किनारे हम पहुंचे हैं, हवा इसलिए इतनी ज्यादा है, यहाँ थोड़ा खड़ा होना किसी भी आम इंसान के लिए इस समय मुश्किल है।
हवा का हाहाकार और उसकी 125 किलोमीटर की रफ्तार, हवा की रफ्तार और उसकी कमजोर पड़ी ताकत भी इतनी ज्यादा थी कि जमीन पर जड़ें जमाने वाले पुराने पेड़ जड़ से उखड़ गए। और जरा तेज हवा में कार का हाल देखिए, कैसे सूखे पत्ते की तरह कांप रही है फौलादी कार। भयंकर बरसात और हाहाकारी हवा, तूफानी हवा से उजड़ गया पेट्रोल पंप, तो तमाम शहर मूसलाधार हो रहा है।
यहाँ पर तेज तूफानी हवाएं चल रही आप देख सकते हैं कई सारे जो पेड़ है वो इस तरीके से उखड़ गए, अपनी जड़ों से ये पेड़ जो है वो उखड़ गए हैं। पूरी रास्ते अगर आप कहेंगे कि मांडवी से मुंद्रा का जो पूरा रास्ता है, यहाँ पे आपको तबाही ही तबाही दिखेगी। तेज हवाएं इस वक्त चल रही है।
तूफान से गुजरात के किसी हिस्से पर रहम नहीं है। जो भी रास्ते में मिला उसे मिट्टी में मिलाते हुए आगे बढ़ गया।
जहां हम हैं ये मांडवी का सिविल अस्पताल का इलाका है, रिहायशी इलाका है, रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है और यहाँ बहुत सारे परिवार हैं जो फंसे हुए हैं। ये यहाँ से गए नहीं थे, इन्हें अंदाजा नहीं था कि इतना पानी हो जाएगा, जिसमें बच्चे भी हैं, महिलाएं भी हैं, बिजली है नहीं, कईयों का फ़ोन पूरी तरह डेड हो चुका है। यहाँ पे थोड़ी देर पहले एक नर्स थी जिनको ड्यूटी पर जाना था और उन्हें अभी कोशिश की मदद करके किसी तरह सड़क तक पहुँचा दिया जाए ताकि वो अस्पताल जा सकें, लेकिन अभी भी इस इलाके में कई सारे लोग हैं जो फंसे हुए हैं, तो पूरा इलाका जलमग्न है। यहाँ तक कि रिहायशी इलाकों में जो पहला फ्लोर, आप समझिए जैसे आप जाते हैं ग्राउंड फ्लोर में, अगर इन लोगों ने ये तैयारियां ना की होती तो घरों में पानी होता, लेकिन इस घर में पूरी तरह पानी जा चुका है।
पूरी रात इतनी बारिश होती रही कि ये इमारत पानी पानी हो गई। अब राजस्थान के सामने है तूफानी हाहाकार, क्योंकि अब ये चक्रवात राजस्थान की ओर बढ़ चला है। गुजरात के सौराष्ट्र और कच्छ के तटीय इलाकों को पूरी तरह तबाह बर्बाद करने के बाद बिपरजॉय तूफान अब राजस्थान में अपना कहर दिखा सकता है।